हेलो फ्रेंड्स मैं चन्द प्रकास पाथक आप लोगों का अपने पाथक फार्मासी चैनल पर स्वागत है जी हाँ अगर आप लोगों ने अभी तक चैनल नहीं सब्सक्राइब किया तो प्रस कर दीजिए तो आज हम लोग बात करेंगे पोबीडीन आयोडीन के बारे में इस अधैन होता है पॉइंट पे टिप पे और यहां सेकंड पे ऑक्सिजन लगा होता है नाइट्रोजन से दो चेस्ट च्टू जुड़े होते हैं अधैल गृब ठीक है और ये कुछ उसका पॉपीड़ून का पॉपीड़ून से ठीक है यह पॉलीमर से इससे ही बनता है 부분- Caitlin के मिंसर मिक्सर से होता है कितना और में इसमें चार्ब हो जाता है जब इस पॉलीमर में तो क्या बन जाता है ठीक अब बात करतें इसधर कि प्रॉपर्टील क्या है ठालीत ब्राउन कलर हलका पीला और भूरा रंग का होता है it has slightly iodine like order iodine की जैसी इसकी गंद होती है it is amorphous powder होता है it is soluble in water and practically in soluble in acetone and ether water में घुलनसील है लेकिन ether और acetone में ये आघुलनसील है बात करें इसकी storage की it should be stored in well closed container, बहुत ही अच्छा से ढखा हुआ container में हमें से रखना चाहिए यूज की बात करें तो it is used as antiseptic or anti-infective दोनों में यूज होता है it is idophorbid prolonged antibacterial and antifungal activity ये किसमें यूज होता है prolonged बहुत लंबे समय तक antibacterial और antifungal activity रखता है, दोनों की property रखता है and it is used as mouthwash and gargles, इसका use mouthwash या gargles में किया जाता है बहुत सारे यूज है, लेकि यहाँ कुछ important point ही include किया है तो ये था हमारा आज का वीडियो उम्मित करता हूँ को आपको ये वीडियो जुरूर पसंद आया होगा अगर पसंद आया तो like करें, share करें channel को subscribe करें thank you so much for watching this video thank you